कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। कि नन्ही चींटी दाना लेकर चढ़ती है, चढ़ती है दीवारों पर सौ बार फिसलती है, लेकिन उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो हम बात कर रहे थे that is about the Grashof law. और Grashof law के लिए मैंने एक चीज डिस्कस कर दी कि शॉर्ट और लॉन्गेस्ट लिंक का अगर समेशन करता हूं that will be equal to और less than P plus Q that is other two link. तो यहां पर डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन हमें लेनी है। तो फर्स्ट कंडीशन मैं डिस्कस करूंगा कि मान लो दोनों इक्वल हो जाए, short plus longest link must be P plus Q, अगर इन दोनों के इक्वल हो जाए तब कंडीशन क्या बनेगी, इस चीज में कौन सी कंडीशन बनेगी, ठीक है। तो my dear friend एक चीज क्लियर कर लेता हूं कि यहां पर लिंक का अरेंजमेंट होगा, दो होगी शॉर्ट शॉर्ट और दो होगी that is long link, ठीक है। दोनों शॉर्ट लिंक सेम साइज की होगी और लॉन्ग लिंक दोनों सेम साइज की होगी। तो एक अरेंजमेंट कैसे होगा, that is parallelogram link, इसको हम क्या बोलेंगे, that is parallelogram link, parallelogram link. और दूसरा हम बात करेंगे that is about the deltoid link, that is about the deltoid link. कोई भी डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में मुझे डिस्कस कर लेना। तो parallelogram link में क्या होगा कि शॉर्ट शॉर्ट अरेंजमेंट ही डिफरेंट है, बाकी कुछ नहीं है। इसमें क्या होगा कि मान लो ये शॉर्ट लिंक, ये भी शॉर्ट लिंक, ठीक है, और इस तरीके से रख दी मैंने that is long link, ये अरेंजमेंट कर दिया that is for parallelogram. इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है दोनों डेल्टॉइड और parallelogram link, क्लियर है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, अगर मैं शॉर्ट लिंक्स को फिक्स कर देता हूं, अगर मैं इसको शॉर्ट लिंक को फिक्स कर देता हूं तब भी जो मेरे को मैकेनिज्म मिलेगी, इसको फिक्स करता हूं तब भी मुझे मिलेगी that is double crank. कौन सी मैकेनिज्म मिलेगी, that is double crank mechanism, clear है। और अगर मैं शॉर्ट को फिक्स ना करके अगर इस लॉन्ग को फिक्स कर लेता हूं, किसी भी लॉन्ग को अगर एल को फिक्स कर लेता हूं तो भी मुझे डबल क्रैंक मैकेनिज्म ही मिलेगी। क्या मिलेगी, that is double crank mechanism ही मिलेगी, that is in parallelogram, इसलिए इसको हम पैरेललोग्राम बोलते हैं। सेकंड हम बात करते हैं that is about the deltoid link. कौन सी, that is deltoid link. तो deltoid linkage का अरेंजमेंट कैसा होगा कि ये शॉर्ट लिंक है, ठीक है, थोड़ा बड़ा बना देता हूं कि ये लो शॉर्ट लिंक है और ये भी हमारी शॉर्ट लिंक है इस तरीके से, और अब ये लॉन्ग लिंक और ये भी लॉन्ग लिंक, ठीक है, इस तरीके से मैंने अरेंजमेंट कर दिया। तो कह रहा है कि फर्स्ट कंडीशन में यहां पर अगर मैं एस को फिक्स कर लेता हूं, शॉर्ट को फिक्स कर लेता हूं, तो भी मुझे यहां पर कौन सी मैकेनिज्म मिलेगी, that is double crank mechanism मिलेगी। यहां पर ध्यान से देखना my dear friend, यहां पर आपको डबल क्रैंक मैकेनिज्म ही मिलेगी, बट कंडीशन चेंज कर रहा हूं मैं, अगर एल को फिक्स कर लेता हूं, अगर लॉन्ग लिंक को फिक्स कर देता हूं और लॉन्ग लिंक को फिक्स कर देता हूं, अगर इसको फिक्स कर लेता हूं मान लो, तो यहां पर डबल क्रैंक नहीं मिलेगी, यहां पर क्रैंक रॉकर मैकेनिज्म मिलेगी, ठीक है, यहां पर क्रैंक रॉकर मैकेनिज्म मिलेगी, क्लियर है, ओके।
नाउ ये कंडीशन अगर मैं ले लेता हूं कि एस प्लस एल, ये हमने माना कि लेस देन या इक्वल्स होना चाहिए, लेकिन अगर ग्रेटर देन ले लेता हूं तो Grashof law को अपना वेरीफाई करेगा ही नहीं और इस कंडीशन में हमें डबल रॉकर मैकेनिज्म मिलेगी, डबल रॉकर ही मिलेगी, क्रैंक वाली अपने को कंडीशन मिलेगी नहीं। क्रैंक के लिए तो हमें इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना होगा, रोटेशन के लिए इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करना होगा, और अगर रोटेशन के लिए इस इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं करता है तो हमारा डबल रॉकर मैकेनिज्म मिलेगी, क्रैंक का वहां पर कोई नाम नहीं आएगा, वहां पर कोई भी रोटेशन नहीं होगा। I think आपको बेसिकली पैरेललोग्राम और Deltoid linkage का डिफरेंस क्रिएट हो गया। और दोनों कंडीशन कब आएगी, जब S plus L equal to P plus Q, जब दोनों इक्वल होगा तब हमें यह कंडीशन मिलेगी। Thank you so much. Channel को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करो। और ये जो क्लास है ना, ये जो मैं कंसेप्ट बता रहा हूँ railway JN exam, SSC JN exam में, यहीं से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। Thank you.